उसके बाद इन नेताओं ने अपनी जेलों के अंदर अपने लिए वीआईपी रूम बना रखे थे कि कोई नेता जाएगा, जेल में जाएगा तो उसके लिए अलग से एक वीआईपी सूट होता था, कोई नेता जाएगा तो वहां पे उसके ये सारे सील कर दिए। कोई नेता हो चाहे कोई कैसा भी हो, जैसे बाकी कैदी रहते हैं वैसे उसको रहना पड़ेगा।
ऐश तू कर यार ऐश तू कर, दुनिया जाए तेल लेने ऐश तू कर। अरे मौज तू कर यार मौज तू कर, दुनिया जाए तेल लेने मौज तू कर।
जेल एक ऐसा स्थान है जहां अपराधियों को उनके गुनाहों की सजा भुगतने के लिए भेजा जाता है। आमतौर पर इस जगह पहली बार जाने पर अजीबोगरीब अनुभूति होती है, परंतु धीरे-धीरे अपराधी को इसकी आदत पड़ जाती है। अपराधी को अपनी गलती का एहसास दिलाने के लिए उसे कोठरी में बंद करके रखा जाता है। उससे अनेकों काम लिए जाते हैं, जैसे खाना बनाना, साफ सफाई करना, जिसमें लेटरिन तक साफ करने की प्रक्रिया शामिल होती है। फिल्मों में भले एक कोठरी में एक कैदी को रहते दिखाया जाता है, परंतु असल में एक कोठरी में अनेकों कैदी रहते हैं और बड़ी ही दुखद स्थिति में वो अपना जीवन यापन करते हैं। हालांकि अपराध अनुसार ही उन कैदियों से हमदर्दी होनी चाहिए, क्योंकि उन जेलों में हर तरह के कैदी रखे जाते हैं। खैर, आप भी सोच रहे होंगे कि ये जेल का वर्णन क्यों? ये वर्णन इसलिए कि यहां भी एक कैदी और उनके आकाओं द्वारा उसके बचाव किए जाने का मुद्दा गरमा रहा है। कैदी है aamaadmiparty के सशक्त नेता, वो कैबिनेट नेता जिन पर हेल्थ, फैमिली वेलफेयर, इंडस्ट्रीज, पानी, ट्रांसपोर्ट जैसी अनेकों बड़ी जिम्मेदारियां थी, जो अब मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जेल में कैदी का जीवन गुजार रहे हैं। लेकिन इससे पहले मैंने कैदियों की जिस दुर्दशा पर अपने विचार व्यक्त किए थे, वो सत्येंद्र जैन जैसे बड़े नेताओं के लिए लागू नहीं होते हैं। ये हम आम कैदियों की बात कर रहे थे। सत्येंद्र जैन जी जेल में भी लग्जरी जीवन व्यतीत कर रहे हैं, जिसके कुछ प्रमाण सामने आए हैं। अब तो ये बात सबको पता चल चुकी है कि इस वीडियो में सत्येंद्र जैन फुट मसाज करवा रहे हैं, हेड मसाज करवा रहे हैं। इस वीडियो के लीक होने के बाद एज यूजुअल जो aamaadmiparty का शुरू से तरीका रहा है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी सफाई देने चले आए। ये पार्टी मीडिया से इतने फ्रेंडली हैं कि अपनी सफाई देने के लिए ये या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या फिर ट्विटर ट्विटर खेलेंगे। हालांकि ज़्यादातर केसेस में ये दोनों ही चीज़ें करते हैं।
जब सत्येंद्र जेल में बंद हैं, जब से उस दौरान उनको वहां पर गिरने से चोट लगी है। उनकी स्पाइन में, मेडिकल लैंग्वेज में उसको बोलते हैं L five S one vertebra, यानी एल फाइव डिस्क, उनकी रीढ़ की हड्डी में जो L five S one disc है वो डैमेज हुई है, उसमें चोट लगी है, उससे उनकी नर्व पिंच हो गई है। उनको हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। उसके बाद में उनकी दो सर्जरी वहां पे हुई, दो ऑपरेशन करके उनके नर्व ब्लॉक डाले गए हैं उसमें, और साथ-साथ डॉक्टर्स ने फिजियोथेरेपी रिकमेंड किया है उनको वहां से डिस्चार्ज करते हुए। जेल से जब उनको हॉस्पिटल में ले जाया गया और उनका ऑपरेशन किया गया, उसके बाद जब ऑपरेशन करके वहां से उनको वापस जेल भेजा गया तो डॉक्टर ने लिख के दिया है उनको रेगुलर फिजियोथेरेपी की जरूरत है। लगातार मेडिकल रिपोर्ट्स में डॉक्टर्स ने लिख के दिया है कि उनको रेगुलर फिजियोथेरेपी की जरूरत है।
तो दुनिया के most handsome man Manish Sisodia ji ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की सफाई दी कि सत्येंद्र जैन मसाज क्यों करवा रहे थे। उन्होंने बताया कि उन्हें मेडिकल इश्यूज है, उन्हें स्पाइनल की प्रॉब्लम है, जिसके चलते डॉक्टर ने उन्हें मसाज करवाने की सलाह दी है और डॉक्टर के कहने पर ही एक फिजियोथेरेपिस्ट उन्हें मसाज देता है। बिल्कुल सही बात है, यदि कैदी को भी कुछ बीमारी होगी तो उसका इलाज किया ही जाना चाहिए। Manish Sisodia जी ने बाकायदा मेडिकल रिपोर्ट्स को दिखाते हुए इस बात को बताया कि सत्येंद्र जैन को चोट लग गई थी, जिसके कारण उनके स्पाइनल में प्रॉब्लम हुई और उन्हें मसाज दिया गया। लेकिन यह जरूरी नहीं कि जो हैंडसम हो वो चालाक या समझदार भी हो, क्योंकि खूबसूरती का बुद्धिमानी से कोई लेना देना नहीं होता। भले सिसोदिया जी वर्ल्ड के सबसे हैंडसम मिनिस्टर हैं, बट यहां वो गच्चा खा गए। ये जो मेडिकल रिपोर्ट उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिखाई, ये दरअसल 23 सितंबर की रिपोर्ट है, यानी इस मेडिकल रिपोर्ट के बाद ही डॉक्टर ने सत्येंद्र जैन को परमिशन दी होगी कि वो जेल को मसाज सेंटर में तब्दील कर सकते हैं। लेकिन ये जो मसाज की वीडियो दिखाई जा रही है ये 13 सितंबर की है, यानी सत्येंद्र जैन जी के फर्जी मेडिकल रिपोर्ट से पहले की। तो हैंडसम मैन का झूठ यहीं पर झट से पकड़ा जाता है। दूसरी बात कि क्या कोई डॉक्टर बताएगा कि क्या स्पाइनल के लिए की जाने वाली फिजियोथेरेपी में फुट मसाज और हेड मसाज भी किया जाता है? सत्येंद्र जैन जी के कमरे में, जी हाँ कमरा ही कहूंगा, जेल की कोठरी नहीं, क्योंकि उनके कमरे में बाकायदा बेड रखा है, मिनरल वाटर की बोतल्स रखी है, दो रिमोट दिखाई दे रहे हैं जो संभवतः टीवी और एसी के हैं। क्या जेल ऐसी होती है? ये हुई एक बात। अब उनके इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले गए उनके दूसरे तथ्यों पर बात करते हैं।
आप सब जानते हैं कि bhartiya janta Party ने पिछले छह महीने से हमारे साथी सत्येंद्र जैन जी को बहुत साजिश करके, बहुत झूठे मुकदमे में फंसाकर जेल में बंद करके रखा हुआ है। Bharatiya Janata Party इतनी घटिया हरकत पर उत-, उतर आई, मुझे नहीं लगता कि देश की राजनीति के इतिहास में कभी कोई पार्टी इतनी नीचता पर उतरी होगी, इतने घटिया हरकतों पर उतरी होगी। इस तरह की घटिया हरकत, एक तो उस आदमी को आपने गलत तरीके से जेल में डाल रखा है, तो अब उसके इलाज को आप उसका मजाक बना रहे हो। आप कितना बुरा हो सकते हो और कितने घटिया हो सकते हो, इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता है। कोई आदमी को गलत तरीके से जेल में डालते हो अपनी सारी सत्ता का दुरुपयोग करके, शर्म नहीं आती है bhartiya janta Party के उन नेताओं को और उन तमाम लोगों को।
उन्होंने बीजेपी के लिए नीच, घटिया जैसे शब्दों का प्रयोग किया, जो कोई नई बात नहीं है, इनकी पार्टी का स्टैंडर्ड ही ऐसा है। बट मनीष जी ने यह कहा कि बीजेपी ने फर्जी तरीके से, गलत तरीकों से बेगुनाह सत्येंद्र जैन को 6 महीने से जेल में डाला हुआ है, जबकि सत्येंद्र जैन को कोर्ट ने जेल में डाला है, वो भी सारे सबूतों के आधार पर। उन पर मुकदमा चला और वो गुनहगार साबित हुए, तब वो जेल में भेजे गए। ऐसे में मनीष जी सत्येंद्र जैन को बेगुनाह बताकर देश की न्यायपालिका का सरेआम मजाक बना रहे हैं और उन्हें झूठा भी साबित कर रहे हैं। ये और इनकी पार्टी को लगता है कि पूरी दुनिया में केवल यही एक ईमानदार लोग हैं और इनकी ईमानदारी की परतें रोज खुल रही हैं। सत्येंद्र जैन जैसे बड़े नेता जेल में हैं, कोई बीवी को कुत्ते से कटवा रहा है तो 5 बड़े नेता दंगे भड़काने के आरोप में पकड़े गए हैं।
उसके बाद इन नेताओं ने अपनी जेलों के अंदर अपने लिए वीआईपी रूम बना रखे थे कि कोई नेता जाएगा, जेल में जाएगा तो उसके लिए अलग से एक वीआईपी सूट होता था, कोई नेता जाएगा तो वहां पे उसके आराम, ये सारे सील कर दिए, कोई नेता हो चाहे कोई कैसा भी हो, जैसे बाकी कैदी रहते हैं वैसे उसको रहना पड़ेगा।
ऐश तू कर यार ऐश तू कर, दुनिया जाए तेल लेने ऐश तू कर। अरे मौज तू कर यार मौज तू कर, दुनिया जाए तेल लेने मौज तू कर।
और अब उन्हीं केजरीवाल जी के मंत्री जी वही सब कर रहे हैं जिसे ना दोहराने की बात केजरीवाल जी कर रहे थे। आज तक केजरीवाल जी अपनी किसी भी बात पर अडिग नहीं रहे। बोलते थे नेता नहीं बनूंगा, नेता बने। बोलते थे सिक्योरिटी नहीं लूंगा, सिक्योरिटी ली। बोलते थे सरकारी घर नहीं लूंगा, सरकारी घर भी लिया जिसका बिल लाखों में आता है। बोलते थे गाड़ियां नहीं लूंगा, वो भी लिया। बोलते थे बच्चों की कसम कांग्रेस से नहीं जुड़ूंगा, नेता बनते ही कांग्रेस के पैरों में पड़ के गिड़गिड़ाने लगे, हमें ले लो जी, हमें ले लो जी। मोहल्ला क्लिनिक फेल, सरकारी स्कूलों का झूठा प्रचार, दिल्ली में दंगों की बौछार, पॉल्यूशन में नंबर वन दिल्ली, सिवाय फ्री की बिजली के कुछ भी पॉजिटिव नहीं किया है केजरीवाल जी ने आज तक। और फ्री की बिजली को भी पॉजिटिव नहीं कहा जा सकता। इसी फ्री के लालच में दिल्ली ने जाने कितने दंगे देख डाले हैं। खैर, ये सब बताते बताते मैं थक चुका हूं और सुनते सुनते आप भी थक चुके होंगे। आप कमेंट कर बताइए कि आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।